हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे पूर्व सैनिकों ने जो है one rank one pension के लिए जो नई समिति गठन की है उसके ऊपर बहुत सारे बड़े फैसले लिए हैं और जल्द ही जो है one rank one pension में जो विसंगतियां हैं उसका समाधान करने के लिए जो है सभी पूर्व सैनिकों ने अभी बड़े डिसीजन लिए हैं। और हम आज की वीडियो में बात करेंगे कि प्रधानमंत्री से लेकर राष्ट्रपति तक जो है आ, ये ज्ञापन सौंपा गया है और इसमें क्या-क्या पॉइंट्स है उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों, अगर चैनल पे आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों देख सकते हैं इसमें मीडिया कवरेज भी है, जहां पे आप देख सकते हैं कि जो पूर्व सैनिक हैं उन्होंने राज्यसभा सदस्य को ज्ञापन सौंपते हुए पूर्व सैनिक अखिल भारतीय पूर्व सैनिक सेवा परिषद के बैनर तले जो है समाजवादी पार्टी के राज्यसभा सदस्य को जो है जो विसंगतियां हैं उनको लेकर जो है एक ज्ञापन सौंपा गया है। और ये आप देख सकते हैं कि राष्ट्रपति से लेकर यहाँ से राज्यसभा सदस्य को सौंपा ज्ञापन और यहाँ पे जो है रविवार को जो है ये किया गया था। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि जो pension विसंगतियों को लेकर जो है pension विसंगतियों को लेकर दिल्ली के जंतर मंतर पर दिए जा रहे धरने को लेकर केंद्र सरकार गंभीरता दिखाएं, जिससे जो पूर्व सैनिक हैं उनकी जो समस्याएं हैं उनका जो है समाधान जल्दी से जल्दी हो सके। दोस्तों, तमाम अलग-अलग तरीके से जो है अभी one rank one pension की जो विसंगतियां हैं उसको दूर करने के प्रयास किए जा रहे हैं और आप देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और राज्यसभा सब जगह जो है ये इसको भेजा जा रहा है। दोस्तों, ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी, अ, पूर्व सैनिकों के लिए one rank one pension को लेकर। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.